हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग जो एग्ज़ाम के दिन की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए उसको डिस्कस करेंगे। किस टाइप से पेपर को अप्रोच करना है, क्या माइंडसेट होना चाहिए, किस वे से जा सकते हो, मतलब दो राउंड करने हैं, तीन राउंड करने हैं, ओ एम आर कब भरनी है, थोड़ा बेसिकली मैं आपको बताऊंगा। This might help you in getting good marks, क्योंकि अल्टीमेटली मैनेज करना ही इंपॉर्टेंट होता है। मतलब एग्ज़ाम के दिन में तुम्हें नॉलेज हो, जैसे uh, मेरा एक दोस्त था पिछले साल, उसने प्री दिया था एंड उसने क्या गलती कर दी थी कि लास्ट मोमेंट में ही वॉज लाइक कि मैं दस मिनट में ओ एम आर भर दूंगा कम्प्लीटली। तो उसने क्या किया कि लास्ट में उसकी ओ एम आर भरी ही नहीं, मतलब उसके अराउंड फोर्टी क्वेश्चन तक लगे ही नहीं थे, उसके दस मिनट में सिक्सटी क्वेश्चन तक की ही ओ एम आर वो भर पाया था। तो आपको इस टाइप की जो ये सिली मिस्टेक्स होती है ना कि ओ एम आर नहीं भरी गई, उस टाइप की चीज़ों को प्लीज़, उस टाइप की तो एटलीस्ट गलती नहीं करनी है। पेपर टफ आ जाए वो एक डिफरेंट चीज़ है, लेकिन जो बेसिक चीज़ है उस पर आपको बिल्कुल गलत नहीं करना है, ठीक है। तो मैं उसी दिन के एक स्ट्रेटजी बताऊंगा कि मैं खुद पेपर कैसे सॉल्व करता हूँ या फिर कैसे आइडियली पेपर सॉल्व करना चाहिए। अगर आप एक आइडियली तक थोड़ा बहुत पहुँच जाओगे तो लगभग लगभग आपका उसी जोन में आ जाओगे और पेपर उसी माइंडसेट से अगर हो गया तो प्रोबेबिलिटी हाई है कि लगभग आपका निकल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग अभी से स्टार्ट करते हैं कि अभी क्या करना है आपको। जैसे अभी जितने भी दिन बाकी है आपको क्या करना है कि नाइन थर्टी से इलेवन थर्टी तक पी वाई क्यू सॉल्व करो आप, at least P Y Q solve करो, क्योंकि पी वाई क्यू से ये होगा ना कि आपका माइंडसेट UPSC के माइंडसेट से बनेगा, मतलब उनके जैसा माइंडसेट आपका बनेगा। जैसे वो लोग पूछ रहे हैं कि मान लो इस बार उन्होंने <clears throat> फणम पूछा, तो उसी टाइप से आपका माइंड बनेगा कि भाई ऐसा रैंडम क्वेश्चन आ गया तो मेरे को एग्जाम के मोमेंट में इसी, इसी टाइम में कैसे निकालना है, मतलब उसी सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह वाले टाइम में कैसे पेपर निकालना है, ठीक है। तो वो काम करो। पहली चीज़ तो अभी के लिए ये काम करना है, एटलीस्ट आप कुछ नहीं कर रहे हो, आप फुल लेंथ मॉक मत दो, लेकिन एटलीस्ट ये ट्राई करो कि आपका जो UPSC का पी वाई क्यू है उसको आप इस साढ़े नौ साढ़े ग्यारह वाले में एटलीस्ट सॉल्व करो। सॉल्व नहीं करो तो किसी क्वेश्चन को लेके बैठ जाओ कि ये क्वेश्चन कैसे होगा, क्या इसमें स्टेटमेंट गलत है, क्या सही है, बस उसकी अप्रोच को समझो, ठीक है। तो ये हो गया। दूसरा माइंडसेट पर आपको क्या काम करना है कि ये माइंडसेट अभी से बना के चलो कि UPSC का पेपर डिफरेंट आएगा। हमने पढ़ी है रिवर, वो कैन्यान पूछेंगे, हमने पढ़ा है इन्फ्लेशन बेसिक पढ़ा है लेकिन वो इम्प्लीकेशन पूछेंगे, हमने डीवैल्यूएशन ऑफ द करेंसी पढ़ लिया है लेकिन वो इम्प्लीकेशन पूछेंगे उसका। तो तुम ये माइंड में लेके चलो कि UPSC एक स्टेप तुमसे आगे सोचती है, ठीक है। तो पेपर टफ आएगा, पेपर डिफरेंट आएगा एंड पेपर में कुछ और एक्स्ट्रा हो सकता है इस बार। जैसे इस बार I R था, वो उन्होंने ऑप्शन इंट्रोड्यूस कर लिया था only one, only two, only three वाला, ठीक है। तो इस बार भी कुछ डिफरेंट होगा, ऐसा नहीं है कि इस बार सेम उसी पैटर्न पे पेपर आ जाएगा, नहीं, इस बार खुद और थोड़ा डिफरेंट होगा। तो आपको माइंडसेट में क्या लेके चलना है कि पेपर विल बी डिफरेंट और paper will be difficult, but मेरे को सेल थ्रू करना है। उसमें भी आप पिछले तेरह से लेके बाईस तक का पेपर देखो, around seventy to eighty question are doable. तो आपको माइंडसेट क्या लेके जाना है कि यार seventy to eighty question doable आते हैं, इट्स जस्ट दैट कि मुझे वहाँ पे बैठ के सेवेंटी एटी क्वेश्चन निकालने हैं, ठीक है। ये हो गया।
फिर आपको क्या देखना है, कुछ लोग सेक्शन के बेसिस पे देखते हैं कि भाई अगर तुम्हारे ए सेक्शन में जैसे किसी का हिस्ट्री हो जाता है तो मैं पलट के पच्चीस क्वेश्चन से स्टार्ट कर दूँ, वो आपका अपना है। आप ए से स्टार्ट करो, मतलब फर्स्ट क्वेश्चन से, ठीक है, वेल एंड गुड है। अगर आपको लग रहा है कि फर्स्ट से नहीं करना है, आप फिफ्टी वन से करो, ट्वेंटी फाइव से करो, सेवेंटी फाइव करो, ये आपका अपना है, ये आप अभी से डिवाइस कर लो ताकि वहाँ पर जाके आपको हड़बड़ाहट नहीं होगी, ठीक है। एक बैक ऑफ द माइंड लेके चलो कि sixty five plus question will be there जो बेसिक्स के होंगे। बेसिक्स मतलब जैसे इन्वायरमेंट का उन्होंने ये पूछ लिया कि भाई डेजर्ट सिस्टम में अडेप्टेशन पैटर्न क्या है, मान लो कोई सल्फर साइकिल, फॉस्फोरस साइकिल, इनका कुछ क्वेश्चन पूछ लिया हो, इन्फ्लेशन का बेसिक क्वेश्चन पूछ लिया कि इन्फ्लेशन कौन मैनेज करता है, या लेबर ब्यूरो का बेसिक क्वेश्चन पूछ लिया, या आपको ये पूछ लिया कि मनी मल्टीप्लायर क्या है। मतलब ये जो बेसिक क्वेश्चन है ना, ये 55 प्लस बेसिक्स मतलब जो हमने अभी तक पढ़ा है ना वहीं से होंगे। तो ये 55 प्लस रूल आप माइंड में बैक ऑफ द माइंड लेके चलो कि पेपर कितना भी टफ आ जाए, मतलब पेपर मान लो कि आपके बिगनिंग के 10 क्वेश्चन भी ना बने, लेकिन आप बैक ऑफ द माइंड ऐसा लेके चलो कि 55 क्वेश्चन यहाँ पे बेसिक्स है इस पूरे पेपर में, मेरे को जस्ट वो पिकअप करना है और उनको गलत नहीं करना है किसी भी हालत में। बाकी रैंडम क्वेश्चन अगर गलत भी हो रहे हैं तो इट्स ओके, इनको गलत नहीं करना, इन पे ट्राई करने की ये सारे आपके लगभग लगभग निकल जाए, ठीक है। अब मैं इस वीडियो में कुछ 10 एग्जाम्पल, मतलब जो आ, मेरा इस बार सी सेट था बाईस वाले अटैम्प्ट में, तो वो मैंने कैसे इंट्रो वो अटैम्प्ट किया था। बिगनिंग के 10 क्वेश्चन में आपको एक मोटा मोटा आइडिया लग जाएगा कि मेरे को क्वेश्चन अटैम्प्ट कैसे करना है, मतलब अप्रोच कैसे करना है पेपर को, ठीक है। एंड उसके बाद राउंड्स का भी लगभग लगभग आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये सी ये सेट ए है, बट ये सेट ये जो पर्टिकुलर नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन है ना, ये इस बार सेट सी में फर्स्ट क्वेश्चन था। तो मेरे को जो UPSC ऑफिशियल साइट डालती है तो उस पर सेक्शन ए डालती है, जो सेट ए होता है वो डालती है। तो मैंने ये जो पर्टिकुलर नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, ये मेरा इस बार सेट सी था और उसमें फर्स्ट क्वेश्चन था। तो this was the first question. अब आप सोचो कि एक नॉर्मल अगर एस्पिरेंट हो, मान लो आप, और उसने देखा कि भाई only one, only two, only three, ये तो कुछ गड़बड़ है, तो आपको पहले दिन ही, मतलब अभी से आपको एक एस फोर हंड्रेड जैसा मिसाइल सिस्टम, डिफेंस सिस्टम तैयार करके जाना है कि किसी टाइप की मिसाइल आ जाए, भले वो मैदान में घुसते ही आ जाए या फिर बीच में आए मैदान में या मैदान के लास्ट में आए, मेरे को इतना स्ट्रॉन्ग डिफेंस सिस्टम तैयार करके जाना है कि जो वर्ल्ड का सबसे एडवांस्ड हो, मतलब जो UPSC एस्पिरेंट के फील्ड में सबसे ज़्यादा एडवांस्ड हो, कि तुम किसी टाइप की मिसाइल डाल दो मैं उसको डिफेंड कर पाऊँगा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आया जैसे ही, तो आई वॉज लाइक ठीक है क्वेश्चन अशोक सही है। तो मेरे को क्या था कि मैंने अभी ऑप्शन नहीं देखे, ठीक है। तो धौली मेरे को पता था कि धौली भाई उड़ीसा में है, तो मैंने इसको टिक कर दिया। एरागुड़ी कोई आइडिया नहीं था, इसको डाउट में रख लिया, ठीक है। जोगाड़ा मुझे पता था कि ये मध्य प्रदेश में नहीं है, इसको गलत कर दिया मैंने, ठीक है। अब ये एग्जैक्ट नहीं पता था कि उड़ीसा में है या मध्य प्रदेश में कहाँ पे है, लेकिन इतना था कि मध्य प्रदेश में नहीं है, मतलब जोगाड़ा कहीं इधर ईस्टर्न साइड में है, इतना मेरे को थोड़ा ब्लर आइडिया था, तो मैंने इसको हटा दिया।
कलसी का I had no idea कि कलसी कहाँ है, कर्नाटका में है या फिर अपना हिमाचल में, इसका कोई आइडिया नहीं था। तो ये क्वेश्चन हो गया पहला। फिर मैंने मेरे को लगा ओ भाई साहब इन्होंने तो कुछ और इस बार गड़बड़ किया है कि only one, only two, only three, only four. तो मैंने इसको, इस क्वेश्चन को टच ही नहीं किया कि यार यहाँ पे अभी रिस्क नहीं लेते हैं, क्योंकि क्या होता है पता है कि मैं आपको एक अच्छी चीज़ बताऊंगा, जब भी आप देखना मेंस में, अगर आपने मेंस का आंसर राइटिंग लिखी हो तो पहले क्वेश्चन में आपको लगता है कि आपका बिल्कुल जो कॉग्निटिव एस्पेक्ट है ना माइंड का वो ब्लॉक हो गया है, लेकिन जैसे जैसे आप बीस तक पहुंचते हो ना आपकी एफिशिएंसी फोर हंड्रेड होती है, मतलब फोर एक्स एफिशिएंसी पे आप काम करता है आपका जो माइंड है। और उसके बाद देखना आप पेपर दे के आओ, अपना माइंड इतना मतलब हेडेक एंड ऑल बिल्कुल सर दर्द हो जाता है। तो तुम्हारा माइंड बहुत अच्छे से काम करता है, मतलब लास्ट के टाइम्स में जो मतलब जैसे दो घंटे का पेपर दे रहे हो तो जो बिगनिंग का वन आवर है उसमें माइंड भी ना करे इतना एफिशिएंट काम, लेकिन जो लास्ट एक घंटा है उसमें बहुत एफिशिएंटली काम करता है, क्योंकि जो भी जितनी भी जो अपना कॉन्शियस माइंड होता है वो सबकॉन्शियस से सारी इन्फॉर्मेशन को कॉन्शियस में लाता है, प्रोसेसिंग करता है। तो इस क्वेश्चन को क्या हुआ कि मेरे को लगा कि यहाँ पे उन्होंने कुछ गड़बड़ किया है, तो अभी उस क्वेश्चन को छोड़ते हैं, मतलब अभी अब एड्रेस नहीं करते। मैंने इन दोनों को लगा लिया ए एंड ये अपना सी जो थर्ड वाला ऑप्शन है, फिर मैंने इनको छोड़ दिया कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, अभी रिस्क नहीं लेना है, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या हुआ कि मैंने भोजा तो लगा लिया सही कि भोजा राष्ट्रकूटा का ही है, एंड ये नानू का लगा लिया गलत। अब इस क्वेश्चन में पता है क्या है, इस क्वेश्चन में UPSC को नहीं पता कि तुमने कलसी को सही किया है या तुमने एरागुड़ी को गलत किया है, मतलब इस टाइप के ऑप्शन में एक वल्नरेबिलिटी है अगर तुम समझ पाओ तो। मतलब UPSC ये डिसाइड फाइंड आउट नहीं कर पाएगी कि तुमने मान लो ये जैसे ये ऑप्शन है, ठीक है, इसमें मैंने क्या किया लास्ट में, मैंने एरागुड़ी गलत कर दिया कि ये एरागुड़ी है पक्का गलत, मतलब ये क्वेश्चन लिटरली ये सही हो गया था बट ये डिफरेंट वे से सही हुआ। मैंने क्या सोचा कि एरागुड़ी है, गुड़ी मतलब क्या पता कुछ कर्नाटका साइड हो, तो मैंने कर्नाटका ये लगा लिया गलत और ये भी गलत लगा लिया और कलसी लगा लिया सही कि कलसी कर्नाटका में डेफिनेटली। तो वो क्या हुआ कि ये क्वेश्चन गलत निकला है लेकिन इसका आंसर सही निकलेगा, क्योंकि तुम्हें UPSC इस ऑप्शन की सबसे बड़ी वल्नरेबिलिटी क्या है कि UPSC को ये पता नहीं होगा कि भाई तुमने कलसी को कर्नाटका में माना है या एरागुड़ी को आंध्रा में माना है, क्या किया है हमने। ये जैसे क्वेश्चन मेरा उल्टा निकला था बट ये क्वेश्चन सही निकल गया था। तो इसमें एक क्वेश्चन में वल्नरेबिलिटी है, लोग बोल रहे हैं ना कि एलिमिनेशन एलिमिनेटेड हो गया है, तो जैसे जितना ऑप्शन डिफरेंट बनाएगी उस ऑप्शन में हमेशा वल्नरेबिलिटी होती है, ठीक है। तो इसको मैं बाद में डिस्कस करूंगा कि ये कैसे किया था। ये दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ये मैंने हटा दिया, यहाँ पे भी सेम बात हुई मेरे साथ, भोजा मैंने राष्ट्रकूट का डाल दिया, नानू का डाल दिया मैंने चंदेला का, ये हटा दिया ऐसे, ठीक है। इतना मेरे को पता था, मुझे लगा कि यहाँ पे इन्होंने क्या पता कितने ऑप्शन में उन्होंने गड़बड़ किया, बट I was like कि ठीक है, मतलब कितने क्वेश्चन होते हैं अभी देखते हैं ना, अभी इनका मेरे को एग्जैक्टली वो फ्रेम सेटअप नहीं हुआ था कि इन क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना है, क्योंकि ये बिगनिंग के पाँच मिनट थे, ठीक है। यहीं से तुम्हारा कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा। मान लो किसी बंदे का सी सेट था होता, अभी जैसे इस बार हो और ऐसे क्वेश्चन की जगह कुछ और आ जाए पैटर्न, तो आपको बिल्कुल डाउन नहीं होना, क्योंकि ये दो क्वेश्चन ही है। देखो ये मेरा फर्स्ट क्वेश्चन था और ये मेरा सेकंड क्वेश्चन था, ठीक है। मैंने थर्ड देखा तो थर्ड मेरे को ठीक लगा कि हाँ थर्ड में तो ऐसा सिस्टम नहीं है, मतलब इन्होंने फिर मैंने इधर देखा कि इधर पूरे इस क्वेश्चन में बस ये दो ऑप्शन ही है इस पूरे पेज में कि इन्होंने ओनली वन ओनली टू बनाए। तो मुझे लगा ठीक है मतलब लास्ट में मेरे को थोड़ा ब्रॉड लगभग लगभग समझ आ जाएगा कि कैसे इनको अप्रोच करने, लेकिन अभी नहीं करने क्योंकि अभी हम जस्ट ये बिगनिंग के पाँच मिनट थे, ये मैंने हटा दिया, ये लगा लिया and then I was like ठीक है इसको रखते हैं। फिर इसको देखा, ये क्वेश्चन क्या हुआ, पहला हटा लिया एक्सट्रीम है, दूसरा नॉन है तो नॉन लगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा मेरे को लगा हाँ भाई ये क्वेश्चन चलो पहला क्वेश्चन तो है जो अपना बना है, ये बेसिक लॉजिक से क्वेश्चन हुआ। ऐसा मैंने कोई सोसाइटी का वो संगम लिटरेचर का स्पेसिफिकली नहीं पढ़ा कि वहाँ पे सोशल स्ट्रक्चर क्या था, बट बेसिकली ये अच्छा क्वेश्चन था तो हो गया। यहाँ पे उन्होंने संगम लिटरेचर का पूछा है लेकिन इन्होंने तीन वही एक्सट्रीम दिए, तो इसको मैंने हटाया, बी निकाला और हाथों हाथ ओ एम आर में डाल दिया कि ये मैं डेफिनेटली श्योर हूँ कि ये सही है क्योंकि तीनों एक्सट्रीम है और एक जेनरिक स्टेटमेंट था, ठीक है। तो थोड़ा वापस वो हुआ कि हाँ चलो भाई अपना एक क्वेश्चन बनाएं। यहाँ पे देखा योगा वशिष्ठा, यहाँ पे भी मेरे को लगा अब क्या होता है, तुम कभी भी किसी नए क्वेश्चन को, इस बार भी योगा वशिष्ठा की जगह कुछ और होगा, नया होगा, फणम की जगह कुछ और होगा, कुलांद्रान की जगह कुछ और होगा, बायोरोक की जगह कुछ और होगा, लेकिन तुम्हें बस बेसिक माइंड ये लगाना है कि अब इसमें तुम क्या तोड़ सकते हो। योगा वशिष्ठा है, मुझे लगा कि योगा वही है, हिंदू धर्म का कुछ है, तो योगा और वशिष्ठा को ब्रेक किया, वशिष्ठा मतलब कोई बुक होगी वशिष्ठ ऐसा कुछ करके, तो योगा है मतलब कुछ प्रोग्रेसिव चीज़ है। और मुगल रूलर में प्रोग्रेसिव चीज़ कौन, प्रोग्रेसिव चीज़ किन्होंने करवाई, अकबर ने करवाई जनरली, उनके इबादत खाने से लेके जो भी उनके इंटर रिलीजियस डिबेट्स वगैरह होती थी सब कुछ। तो मेरे को लगा अकबर हो सकता है, और मैं थोड़ा बाइस्ड भी था अकबर के साइड, अकबर है अशोक है इन सब की साइड, कि इनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। बट इस क्वेश्चन में मैंने क्या किया, इसको औरंगजेब को हटा दिया कि ये भाई साहब तो नहीं करेंगे ऐसा काम, तो जो बंदा इतना कट्टर हो तो वो जनरली नहीं करेगा, मतलब उसके, उसके एम्पायर में, उसके रूल के टाइम में किसी हिंदू धर्म की बुक का ट्रांसलेशन होना थोड़ा डिफिकल्ट मुझे लगा, ठीक है। ये सी हटा दिया मैंने, शाहजहाँ के टाइम में जनरली की आर्किटेक्चर हुआ था, तो A and C and D हटा दिया। अब आया मैं हुमायूं और अकबर में, तो मुझे लगा कि चलो इसको अभी श्योर नहीं था, मैंने, मैंने फिफ्टी फिफ्टी में करके इसको छोड़ दिया, ठीक है। फिर आया इसमें, इसमें देखो यहाँ पे इन्होंने रामानुज का बोला था, बट यहाँ पे कुछ और पूछ रहा था कि Vedas are eternal self exient and wholly authoritative. मुझे लगा कि यहाँ ये तो कुछ ना कुछ तो उन्होंने मतलब ऐसा बोला होगा योगा के, योगा के साथ, मतलब जो वेदा है उसके सामने कि भाई वेदा में कहीं उन्होंने पॉइंट आउट किया होगा कि वेदा ये चीज़ गलत बोल रहा है, या मतलब होली अथॉरिटेटिव नहीं होगा, मतलब कुछ ना कुछ उन्होंने पॉइंट आउट किया होगा। तो मैंने इसको हटा दिया कि ये मुझे एक्सट्रीम लग रहा था उस time. Logical argument were essential means for the highest bliss, ये इंडियन फिलोसफी में होता है कि इंडियन फिलोसफी लॉजिकल से बियॉन्ड जाती है, कि फेथ में काम करती है। जो वेस्टर्न फिलोसफी है वो लॉजिकल के बेसिस पर काम करती है। तो मैंने ए एंड सी हटा दिया, सॉरी बी एंड सी हटा दिया, ठीक है। यहाँ पे भी साल्वेशन की बात कर रहा है, यहाँ पे भी साल्वेशन की बात कर रहा है। देखो तो मेरा वो जो एक ट्रिक वाला माइंड था वो भी आ गया कि भाई क्वेश्चन यही है, मतलब आंसर यही है ए या डी में, क्योंकि साल्वेशन साल्वेशन की बात दोनों में कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे मेरे को फर्स्ट राउंड में इतना समझ नहीं आया कि डिवोशन लगा या मेडिटेशन लगा, मैंने इनको छोड़ दिया, ठीक है। फिर आया ये, यहाँ पे ज्योतिर्लिंग मेरे को पता था। अब इस ऑप्शन में क्या बोल रहा है कि एक ऑप्शन एक पक्का गलत है, क्योंकि जनरली जो हिस्ट्री का होता है उसे उसमें डी नहीं होता है, मतलब ऑल थ्री नहीं होते। तो ये आपका UPSC का पैटर्न है, अगर आपने मेरे वीडियोस नहीं देखी है तो आप देख, देख लेना जाके कि जनरली जो है इस टाइप के पैटर्न के इस बार अराउंड बारह तेरह क्वेश्चन आए।
एक क्वेश्चन यूएन क्लोज वाला एक्सेप्शन था, बाकी सब में वही पैटर्न था, ठीक है। वही पैटर्न क्या कि D नहीं होंगे, ऑल थ्री नहीं होंगे। तो मुझे पहले से पता था कि मेरे को निकालना क्या है, एक डेफिनेटली सही है, मतलब मेरे को निकालना तीन और दो में, तीन और दो में फर्स्ट राउंड में मेरा इतना कि डिस्क्रिप्शन दिया होगा नहीं दिया होगा, एंड यहाँ पे है कि राधा कृष्ण ने किया है नहीं किया प्राण प्रतिष्ठा, तो मैंने इनको छोड़ दिया, ठीक है। तो अब जो बिगनिंग के अराउंड जो फाइव टेन मिनट्स थे उसमें मेरा ये क्वेश्चन डेफिनेटली निकला था जो 93 था, बाकी मैंने किसी में 50-50 में कर लिए। तो आपको क्या करना है, ऐसे बिल्कुल रैंडम छोड़ना नहीं है। योगा वशिष्ठा को देखा कि यार ये तो आ ही नहीं रहा, ऐसे नहीं छोड़ना है। आप एटलीस्ट कुछ तो ओपन अप तो करो क्वेश्चन को, मतलब क्वेश्चन को थोड़ा ओपन अप करो। जैसे योगा को जस्ट तुम योगा के बेसिस पे थोड़ा सोचोगे तो तुम एटलीस्ट इसको औरंगजेब को हटा देते, ये ओपन अप करो, ठीक है। यहाँ पे देखो ये चीज़, आ, ये वाला 95, तो ये ये दोनों आर्ग्यूमेंट हटा दोगे अगर तुम बी एंड सी को हटा देते, अगर थोड़ा बहुत ओपन अप करते तो, तो ऐसे क्वेश्चन इस बार भी आएंगे रैंडम, लेकिन आपको ट्राई करनी है कि आप क्वेश्चन को ओपन अप करो, ठीक है। तो ये थे मेरे बिगनिंग के सिक्स क्वेश्चन जहाँ पे मतलब इतना कुछ हुआ था। एक क्वेश्चन डेफिनेटली लगा था कि भाई एक क्वेश्चन पक्का चाहिए, बाकी किसी में मैंने जैसे यहाँ पे डबल स्टेटमेंट में मैं फंसा था कि भाई अब जब सेकंड राउंड करूँगा तो उसमें श्योरिटी के साथ लगाऊंगा, यहाँ पे डबल स्टेटमेंट है, यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी में फंसा हूँ, यहाँ पे भी फिफ्टी फिफ्टी में था, यहाँ पे तो बिल्कुल ये आइडिया ही नहीं था, मतलब एक क्वेश्चन श्योर हो गया था, बाकी मैं अभी वो कर रहा था कि आ, बाकी आके देखते हैं, ठीक है। ये टी एंड बी करंट में न्यूज़ में था, बी एंड टी सेल, तो ये हो गया था, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये बोल रहा है कि ऑल थ्री नहीं होंगे, मतलब यहाँ पे या तो एक गलत होगा या दो गलत होंगे, ठीक है। ये ऑप्शन क्या बोल रहे हैं, <clears throat> या ये तीनों स्टेटमेंट तो सही नहीं है, ठीक है, और तीनों गलत भी नहीं है, तो आइदर दो गलत हैं या एक गलत है। तो यहाँ पे देखो nano particles of some metallic oxide, यहाँ पे टेक्निक हो गई अपनी, काम कर गई कि भाई सम मेटलिक है तो सम इज ऑलवेज राइट, ठीक है। तो मैंने इसको क्या किया कि सम को <clears throat> पहले ही सही कर दिया कि ये सही है। यहाँ पे nano particles of some commercial, तो ये भी सही हो गया कि यहाँ पे सम सम है, तो मेरे को लगा टू थ्री एक बार चेक कर लेते वन को, other than those made by humans nano particle do not exist, ये एक्सट्रीम था तो इसको हटा दिया। मतलब this was the second question जो परफेक्टली श्योरिटी के साथ लग गया, सेकंड नहीं थर्ड सॉरी, ये भी निकल गया था मेरा, ये भी निकल गया। तो अब मुझे लगा कि हाँ भाई पेपर अपने पैटर्न पे ही है, मतलब अपनी वाले पैटर्न पे, ऐसे नहीं है जैसे ये था ना ओनली वन ओनली टू। देखो इन दो क्वेश्चनों ने आपका पूरा डिसाइड नहीं करना चाहिए, मेरा कहने का ये मतलब है। और सच में ये C SAT is the best option, best set to explain you कि जब UPSC कितनी भी भले ही वो ब्रह्मोस डाले या फिर तुम्हारा कोई भी मिसाइल सिस्टम डाले, तुम्हें भले वो बैलिस्टिक हो, क्रूज हो, किसी टाइप की हो, ठीक है, तुम्हें अपना डिफेंस सिस्टम अच्छे से करके कि आ, आ, एक सेकेंड, ये हो गया।
फिर मेरे तीन चार क्वेश्चन बने तो थोड़ा लगा कि हाँ ठीक है पेपर उसी टाइम पे। ये डीएनए बारकोडिंग है तो बारकोडिंग में एज का तो मैंने हटा दिया कि डीएनए है तो डीएनए एज के हिसाब से अगर तुम एज असेस करोगे तो यार एज बढ़ती भी है तुम्हारी। तो ये तो बेसिक वो है कि एज के साथ डीएनए थोड़ा ना चेंज होता है। तो ये मैंने हटा दिया था पहला। एंड तीसरा मुझे थोड़ा लग रहा था वो जेनरिक स्टेटमेंट लग रहा था कि हो सकता है प्रोसेस्ड फ़ूड में कुछ एनिमल और प्लांट्स मटेरियल्स होंगे जो अनडिजायरेबल होते हैं एंड उनको बार कोड बोल रहा है तो कुछ ना कुछ कोड करने का स्कैन करने का वे होगा। तो मैं इसमें आ गया, मतलब एक हटा दिया, एक हटा दिया, तीन डेफिनेटली सही है एंड दो में आ गया कि दो को अपन लास्ट में देखेंगे। तो यहाँ पे भी फिफ्टी फिफ्टी था, ठीक है। ये इजी क्वेश्चन था, ये हो गया, ठीक है। तो अब ये जो टेन क्वेश्चन थे बिगनिंग में, उसमें <clears throat> एक निकला संगम लिटरेचर, एक टी एंड बी सेल ये वाला, एंड then ये क्वेश्चन निकल गया, ये क्वेश्चन निकल गया, क्वेश्चन निकल गए चार, चार क्वेश्चन निकल गए और बाकी छः क्वेश्चन में I was in fifty fifty, ठीक है। तो आपको ये करना है, जब भी ये फर्स्ट राउंड होता है कि एटलीस्ट आपने जितना भी आपने एलिमिनेशन लगाया है, जो कोई लगाया है, सब कुछ सौ क्वेश्चन में सब लगा लो। अब क्या हुआ, जब सेकंड टाइम मैं निकल रहा था, तो अब देखो इसका मैं आपको एक अच्छा वो बताता हूँ कि क्वेश्चन कैसे निकलेंगे। ये एग्जैक्ट वो था मेरा सेट ही वही था। तो यहाँ पे देखना एक सेकेंड, हाँ ये क्वेश्चन मेरा उल्टा सही हो गया कि मैंने एरागुड़ी को आंध्रा में निकाला, इसको मान लिया आंध्रा में, तो ये UPSC को पता ही नहीं चलता कि भाई ये काम होगा नहीं होगा। प्लस मैंने ये फोर स्टेटमेंट है ना, तो फोर में हमने एक बात करी कि फर्स्ट की लीस्ट पॉसिबिलिटी है, फोर की लीस्ट पॉसिबिलिटी है, तो मैं इसी में था फिफ्टी फिफ्टी में, ऑलरेडी फिफ्टी फिफ्टी में था पहले से ही, ठीक है। तो फिर मेरे को लगा कि यहाँ पे क्या कुछ स्वैप वैप किया होगा, या फिर कलसी का थोड़ा पता नहीं क्यों आइडिया आ रहा था कि कर्नाटका में है, तो एरागुड़ी मैंने गलत मान लिया, कलसी सही मान लिया, तो ये क्वेश्चन मेरा ऐसे निकल गया। यहाँ पे भी सेम क्वेश्चन ऐसे ही निकला <clears throat> कि ओनली टू डाल दिया, ये ऑल फोर और ऑल वन नहीं होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन सही था। <clears throat> ये क्वेश्चन योगा वशिष्ठा वाला निकल गया था लास्ट में अकबर की, अकबर देखो यहाँ पे पानीपत, तो पानीपत की जो सेकंड वो लड़ाई हुई थी वो भी उसी टाइम हुई थी पानीपत में, तो हो सकता है कि कुछ पानीपत के नाम से वो आया हो। ये मेरे को कल किसी ने जब हम लोग लाइव सेशन ले रहे थे तब बताया था कि ऐसा भी था ऑप्शन, ये भी अच्छा है। प्लस योगा है थोड़ा प्रोग्रेसिव है, तो लास्ट में मेरे को अकबर ही चूज़ करना था। और हुमायूं के टाइम में इतना मतलब एक होता है ना कि पीसफुल साम्राज्य हो तो बंदा थोड़ी बुक वुक ट्रांसलेट भी करे, तो उसके टाइम में वॉर में उनकी भी गद्दी छिन गई थी, फिर वापस आए, फिर चले ही गए। तो मुझे लगा कि Akbar is the most suitable option जिसमें जाने का, तो अकबर गया। यहाँ पे डिवोशन और मेडिटेशन है, तो devotion is the part of meditation, मतलब ये sorry meditation is the part of devotion, ये सिलोजिज्म काम आ गया यहाँ पे, uh, ये मेडिटेशन और ये आपका डिवोशन, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल गया। यहाँ पे ये था कि डिस्क्रिप्शन ऑफ सोमनाथ, तो आप मानो कि यार डिस्क्रिप्शन दिया हुआ हो सकता है, एक ट्रैवलर आया बाहर से, फॉरेनर ट्रैवलर आया है और उसने इतने बड़े सोमनाथ मंदिर पे बात करी होगी, पॉसिबिलिटी है। मान लो कोई बंदा, आप अगर घूमने जाओ, दुबई में घूमने जाओ, कहीं पे भी यूएसए में जाओ या किसी बड़ी सिटीज़ में जाओ, जैसे इंडिया में ही जाए कोई फॉरेनर आए तो वो ताजमहल को जनरली देखेगा। देर इज़ पॉसिबिलिटी अगर वो ट्रैवलर है और मतलब उस टाइम में उसने अगर लिटरेचर लिखी है तो ताजमहल के बारे में कुछ बताएगा कि भाई ताजमहल ऐसा था, अच्छा था, जो भी था, ठीक है। तो मुझे लगा हाँ डिस्क्रिप्शन हो सकता है कि डिस्क्रिप्शन की पॉसिबिलिटी है, तो I went with one and two. Third मेरे को लगा राधा कृष्ण की जगह कोई और हो सकता है, क्योंकि ये इतने प्रोमिनेंट वो नहीं थे।
कि <clears throat> एक प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज़ उस टाइम में नहीं थे। मेरे को लगा जवाहरलाल नेहरू होंगे या सरदार जी होंगे या अपने कुछ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होंगे, कोई दूसरा होगा, ये नहीं होंगे। तो सेफली मैंने थर्ड हटाया, वही ये ऑप्शन बन गया, ये हो गया। फिर टी एंड बी तो पहले ही हो गया था, ये भी हो गया था। लास्ट में मैंने डिस्टिंग्विश ये वाला ईजी ऑप्शन लगा मेरे को कि ठीक है हाँ हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। तीन, ये डी हो गया। एंड देखो तो जो बिगनिंग के टेन क्वेश्चन थे ना, टेन के टेन सही हो गए। बट होने का क्या था, अब तुम अगर लॉजिक से जाओगे तो तुम्हारा डायरेक्ट क्वेश्चन इन्होंने दिए हैं एक टीबी सेल का एंड एक दिया है ये एसिड रेन का, प्लस दो मिसाइलें यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी, ये ब्रह्मोस है, I think cruise है, बैलिस्टिक है, जो भी आप मान लो, वो यहाँ पे थी। तो उन्होंने I think C set वालों को इसीलिए ये सेट दिया है कि तुम पहले ये मिसाइलें फेस करो, पहले तुम कोविड की सिचुएशन फेस करो, फिर तुम नॉर्मल में आओ। फिर तुम देखो टेंथ क्वेश्चन तक तुम्हारे वही उसी पैटर्न में क्वेश्चन लगने लग जाएंगे, ये क्वेश्चन उसी पैटर्न में निकल गया, ये क्वेश्चन ईजी था। तो आपको क्या करना है, ये मैंने इसलिए सैंपल दिया है सो that कि आपको पता चले कि भाई एग्जैक्टली पेपर को कैसे अप्रोच करना है, ठीक है। तो ये हो गया। राउंड्स की बात करें तो I would say कि टू राउंड इज़ इनफ, क्योंकि अगर आप फिफ्टी फिफ्टी में हो ना तो थर्ड राउंड में जाने की नौबत ही नहीं आएगी। अब जैसे ये क्वेश्चन था ना इस बार, only one, only two, only two, ये वाला ओनली थ्री, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ था ना, जब मैं सेकंड राउंड जा रहा था तो मेरे को फोर ऑप्शन वाली स्ट्रेटजी सब पता, मतलब वो माइंड में आ गई कि यार ये अल्टीमेटली है तो फोर ऑप्शन नहीं। देखो आप आ, एक सेकंड, ये क्वेश्चन देखना आप, ये देखो अल्टीमेटली तो फोर ऑप्शन है, फोर ऑप्शन है मतलब जब मैं सेकंड राउंड कर रहा था तो मुझे उसी टाइम में बीच में माइंड में आ गया कि ये और ये तो हो गई नहीं, मतलब तुम डायरेक्टली फिफ्टी फिफ्टी में हो, तुम्हें बस एक ऑप्शन एक्सप्लोर करना है, ठीक है। और अगर तुम क्लब करके सब में ओनली बी लगाते, मतलब ओनली टू ऑप्शन लगाते, तब भी I think seven to eight आपका प्लस में ही रहता। ये भी लगा था मुझे, बट मैंने वही कि यार एक बार देख के कर लेते हैं ताकि कोई क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है। तो ये हो गया राउंड्स टू इज़ एनफ. उसके बाद तो ये है कि बिल्कुल काम माइंड से देखो, काम माइंड से करोगे तो तुम्हारा दस चार पांच क्वेश्चन और सही होंगे। जैसे ये योगा वशिष्ठा है, फणम है, गांडी कोटा है, ग्रीन वॉशिंग है, ऐसे क्वेश्चन को हमेशा ब्रेकअप करके करो तो लगभग पॉसिबिलिटी है कि आपका क्वेश्चन अच्छे से निकल जाएगा। एंड ये है कि अल्टीमेटली मतलब UPSC चाहती है कि तुम्हारा जो प्रेजेंस ऑफ माइंड है वो कितना है, किस वे से तुम क्वेश्चन को निकालते हो, क्योंकि I don't think कि तुमने रामानुज को इतना पढ़ लिया लेकिन ये स्पेसिफिकली ये वाली बात नहीं पढ़ी होगी। अपन जनरली स्टैटिक पढ़ते हैं, फैक्चुअल पढ़ते हैं, ये कभी तुमने नहीं पढ़ा होगा, ठीक है। सोमनाथ का इतना डिस्क्रिप्शन तुमने नहीं पढ़ा होगा, ये भी ऐसा जो स्टेटमेंट बनाया है ना इन्होंने जिस टाइप से संगम लिटरेचर का, वैसा तुमने मुझे नहीं लग रहा कि पढ़ा होगा, ठीक है। ये दोनों फैक्चुअल स्टेटमेंट थे, हो सकते थे, ठीक है। ये भी ईजी था, ये भी जैसे बनाया है, ये भी क्वेश्चन वही है, ट्रिक से निकलता सम वाले, ये तो चलो ईजी है, और ये भी ठीक है क्वेश्चन, मतलब ट्रिक से निकल जाता। तो मेरा जो अल्टीमेटली जो कहने का मतलब ये है कि UPSC पेपर टफ देगी, तुम अपने माइंडसेट को बिल्टअप करके जाओ कि भाई पेपर टफ आएगा but I have to clear it, मतलब there is no other way round. आप मतलब लास्ट मिनट, लास्ट महीना बचा है and you can't abdict your responsibility कि मैं अटैम्प्ट नहीं दूंगा। अगर आपको ये थॉट आ रहे हैं कि भाई मैं अटैम्प्ट नहीं दूंगा, ये नहीं दूंगा, अगले साल भी आपको यही आएंगे। आपको एक साल में कुछ ऐसा ज़्यादा कुछ कर नहीं लोगे। ये आपका, ये आपके, ये अपने माइंडसेट की प्रॉब्लम है। माइंडसेट को अगर अभी सुधार लोगे तो आपको इशू ही नहीं आएगा। अगर अभी आपने नहीं सुधारा तो वो कल भी ऐसे ही एक्ट करेगा और वो आपके हर डोमेन में एक्ट करेगा धीरे धीरे, हर लाइफ के जो हर पार्ट है, जैसे रिलेशनशिप में भी एक्ट करेगा, फैमिली रिलेशन में आपका ये माइंड, यही माइंड काम करेगा, कंफ्यूज्ड वाला, छोड़ने वाला, एब्डिक्शन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। तो लास्ट मंथ है, बिल्कुल अपने कंधों पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लो अच्छे से और उसको अच्छे से दे के आना। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मेरे को पेपर अच्छे से देना है, रिजल्ट अगर आएगा अच्छे से ठीक है, नहीं आएगा तो कोई नहीं, अगली बार देंगे। मतलब तुम्हारा माइंडसेट ऐसा होना चाहिए ना कि मेरे को पेपर अच्छे से दे के आना है। अगर तुम्हारा माइंड ये सेट हो गया कि भाई मेरे को पेपर अच्छे से दे के आना है तो फिर तो काम खत्म है, फिर तो रिजल्ट अपने आप उसका बाई प्रोडक्ट है, ठीक है। तो आ, यही है सब कुछ इस वीडियो में। बाकी कुछ हुआ इंपॉर्टेंट तो मैं और वीडियो डाल दूंगा। बाकी thank you so much for the watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।